नमस्कार, आप देख रहे हैं next9political byte. मैं हूं आपके साथ सिराज। लोकसभा चुनाव के रण में अब ज्यादा समय नहीं रह गया। ऐसे में राजनीतिक दल तमाम तैयारियों में जुट गए हैं। कांग्रेस पार्टी के नेतृत्व वाले विपक्षी इंडिया गठबंधन ने भी उत्तर प्रदेश के बाद महाराष्ट्र को लेकर सीट बंटवारे का फॉर्मूला निकाल दिया है। सूत्रों के मुताबिक इंडिया गठबंधन के तहत कांग्रेस पार्टी को महाराष्ट्र में 15 सीटें मिलने वाली है। वहीं uddhav thackeray गुट की शिवसेना 23 लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ेगी। तो वहीं बात करें sharad pawar की राष्ट्रवादी पार्टी महाराष्ट्र की 10 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। प्रकाश अंबेडकर की वंचित बहुजन अघाड़ी भी महाराष्ट्र में इंडिया गठबंधन की साझेदार है। ऐसे में उसे मिलने वाली सीटें sharad pawar गुट की एनसीपी से मिलेंगी। बता दें कि सूत्रों के हवाले से यह खबर सामने आई है कि सीट बंटवारे के इस फॉर्मूले पर इंडिया गठबंधन की मुहर लगभग लग गई है और जल्द ही इसे लेकर औपचारिक ऐलान कर दिया जाएगा। मालूम हो कि महाराष्ट्र लोकसभा सीटों के लिहाज से उत्तर प्रदेश के बाद देश का दूसरा सबसे बड़ा राज्य है। महाराष्ट्र में लगभग कुल 48 सीटें हैं और विपक्षी इंडिया गठबंधन के अलावा भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाले एनडीए के घटक दलों के बीच सीट बंटवारे पर चर्चा चल रही है। माना जा रहा है कि एनडीए भी जल्द ही सीट बंटवारे के फॉर्मूले को लेकर जल्द ही सार्वजनिक कर देगा। फिलहाल राजनीति के जानकार बता रहे हैं कि एनडीए के तहत सबसे ज्यादा सीटें महाराष्ट्र में बीजेपी को मिलेंगी। बीजेपी को महाराष्ट्र की 31 से 32 सीटें मिल सकती हैं। वहीं मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे गुट की शिवसेना को 10 से 11 सीटें दी जा सकती है। अजित पवार की एनसीपी के खाते में 4 से 5 सीट जा सकती है। वहीं जल्द ही अब इन सीटों पर जो है स्थिति साफ होती हुई नजर आएगी। फिलहाल जिस तरीके से इंडिया गठबंधन लगातार जद्दोजहद में जुटा है कि सीट बंटवारे के फॉर्मूले पर काम कर लिया जाए, ऐसे में महाराष्ट्र से ये खबर कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए एक झटका जरूर हो सकता है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9political byte के साथ।